बहुत सारे food items होते हैं जिसको हम खाती तो है बट उसको English में क्या बोलते हैं वो हमें नहीं पता है जैसे कि पापड, उत्पम, बड़ा, दलिया सो आज हम सारे English में उसके नेम जानेंगे इसका पहला part बन चुका है इसका ये दूसरा part है सबसे पहला है पापड जिसको English में बोलेंगे पॉपेड़ा जो हमें पता नहीं है नेक्स्ट है उत्पम जो South Indian Deez है इसको English में बोलते है राइस पैनकेक अगला है पूरी या तो आप इसको पूरी भी बोल सकते हो इसको English में आप पूरी ही बोल सकते हो और इसके अलावा आप इसको fried puffed bread बोलेंगे क्योंकि ये फुला हुआ होता है अगला है रबडी जो sweet dish है इसको इंग्लिश में बोलेंगे Scrapped cream pudding Next है खीर इसको इंग्लिश में बोलते हैं pudding अगला है साबू दाने की खीर इसको इंग्लिश में सागो पूडिंग बोलते हैं क्योंकि साब्य दाने को सागो बोला जाते हैं और खीर है इसलिए सागो पूडिंग बोला जाता है Next है रोटी इसको generally इंग्लिश में चपाथी बोलते हैं बड़ आप ब्रैट भी बोल सकते हों या इसके अलावा puffed bread भी बोल सकते हूँ नेक्स्ट है गोल जाचे कि दूसरे का गोल होता है वैसे कोई भी गोल को हम better बोलते हैं या solution बोलते हैं बट better ज्यादा अच्छा लगता है अगला है वड़ा जो की South Indian डी से इसको इंग्लिश में बोलते है crocate नेक्स्ट है दलिया इसको इंग्लिश में बोलेंगे gruel अगला है चावल की खीर इसको इंग्लिश में बोलते है राइस पुडिंग हमने सिर्फ खीर देखी साबूदाने की खीर है और यह है चावल की खीर जिसको राइस पुडिंग बोला जाता है next है आलू ठिकी इसको इंग्लिश में बोलते है पोटेटो गेक अगला है पनीर जिसको इंग्लिश में बोलेंगे cottage cheese cottage cheese next है मलाई जो दूद के ऊपर आपको दिखते हैं वो मलाई उसको इंग्लिश में बोलते है क्रीम नेक्स्ट है सेवई इसको इंग्लिश में बोलते है वर्मी चेली इसका जो spelling एक्चुली वर्मी सेली होता है बड़ प्रनाउंसियेशन वर्मी चेली होता है अगला होता है अचार इसको इंग्लिश में बोलेंगे इसका है पिकल नेक्स्ट है दही जिसको हम जनरलिंग्लिश में सब जानते हैं कर्ड बोलते हैं इसके अलाव आप इसको योगर्ट भी बोल सकते हो और आकրी है गुलाब जामून इसको इंग्लिश में बोलते है डिप फ्राइब मिल्क बोल्स शीरप दिफ्राइ मिल्क बोल्स इन शीरप तो ये थी आज की मेरी वीडियो जाने से पहले मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीची इट्स हेल्प मी अलाट हम मीलेंगे निक्स्ट वीडियो में तप्राइब